जुडिशरी, पार्लियामेंट या एग्जीक्यूटिव। इन शॉर्ट स्टेट का हर ऑर्गन, हर authority is the creature of law. And Pakistan के केस में ये सब क्रिएचर हैं constitution of Pakistan के। यही रीजन है कि हर ऑर्गन या हर अथॉरिटी के पास इतनी ही पावर या इख्तियारात होते हैं जितना कानून उसे देता है। इसी तरह जुडिशरी एंड जजेस के पास भी लिमिटेड और स्पेसिफिक पावर्स होती हैं जिसे हम jurisdiction कहते हैं। Hello everyone, I am Hammad Ahmed Khan, welcome to the Legal Forum YouTube channel. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि jurisdiction क्या होती है और इसकी कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट Types हैं। Jurisdiction के कॉन्सेप्ट को समझने से पहले हमें ये देखना होगा कि एक कंट्री में नंबर ऑफ कोर्ट्स हो सकती हैं और उनकी डिफरेंट हायरार्कीज हो सकती हैं। इसी तरह Pakistan में भी हजारों कोर्ट्स हैं और डिफरेंट हायरार्की है, जिसमें सबसे ऊपर हमारे पास आती है सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बाद हमारे पास आती हैं पांच हाई कोर्ट्स। इसके बाद हमारे पास आती है सबऑर्डिनेट जुडिशरी जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होती है और एक डिस्ट्रिक्ट में भी नंबर ऑफ कोर्ट्स हो सकती हैं। सो, जब भी कोई लिटिगेंट अपना डिस्प्यूट लेके कोर्ट जाना चाहेगा तो उसके पास सबसे पहला क्वेश्चन ये आएगा कि जाना कौन सी कोर्ट में है। यहाँ पर अगर ये सवाल एक लेमैन से पूछा जाए तो शायद उसका जवाब होगा कि जो नियरेस्ट कोर्ट है या जो भी पहला कोर्ट या किसी भी कोर्ट में आप जा सकते हैं, लेकिन इन रियलिटी ऐसा नहीं है। हर कोर्ट या जज का एक दायरा इख्तियार होता है, यानी एक पावर और अथॉरिटी होती है, उसके बाद वो कोई भी डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं कर सकता। इसी कॉन्सेप्ट को jurisdiction कहा जाता है। और अगर कोई जज अपने दायरा इख्तियार यानी jurisdiction से बाहर जाकर कोई डिस्प्यूट रिजॉल्व करता है तो सुपीरियर कोर्ट उस डिसीजन को सेट असाइड कर देती है, चाहे वो फैसला मेरिट पर ही क्यों ना हो। अब jurisdiction की भी डिफरेंट Types होती हैं, तो चलिए देख लेते हैं ये टाइप कौन-कौन सी हैं। सो, यहाँ पर आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि मैंने jurisdiction की कुछ इंपॉर्टेंट Types को इनलिस्ट किया हुआ है। सो, इसमें सबसे पहले हमारे पास जो jurisdiction है वो है original jurisdiction. So original jurisdiction को एक्सप्लेन करने से पहले मेरा यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन है कि क्या कोई भी क्रिमिनल ट्रायल या civil suit directly supreme court के सामने प्रेजेंट किया जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट इसे सुने? एक लेमैन शायद ये समझता हो कि जी बिल्कुल किया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट भी एक कोर्ट है तो उसके सामने क्यों नहीं किया जा सकता। बट इन रियलिटी ऐसा नहीं होता। डिफरेंट फोरम्स हैं, कॉम्पिटेंट फोरम जो होगा वहीं पे आपका केस सुना जाएगा और वो डिसाइड होगा। सो यही कॉन्सेप्ट original jurisdiction का है। Original jurisdiction को फर्स्ट इंस्टेंस jurisdiction भी कहा जाता है और जिस कोर्ट के पास ये original jurisdiction वेस्टेड होगी वही कोर्ट आपका मैटर फर्स्ट इंस्टेंस में एडजुडिकेट कर सकती है। ये jurisdiction जनरली सबऑर्डिनेट जुडिशरी के पास होती है, जिन्हें हम ट्रायल कोर्ट्स भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ एक्सेप्शंस हैं जो हम वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। अब इसी के ऑपोजिट जो हमारे पास नेक्स्ट टाइप ऑफ jurisdiction है वो है appellate jurisdiction. अब appellate jurisdiction जैसे कि अपने नाम से ही जाहिर करती है कि यहाँ पर इस jurisdiction के तहत कोर्ट्स अपील सुनती हैं, यानी इस jurisdiction के तहत कोर्ट ऐसे मैटर्स को एडजुडिकेट करती है जो कि original jurisdiction के तहत ट्रायल कोर्ट्स पहले से ही डिसाइड कर चुकी होती हैं, लेकिन कोई पार्टी वहां से सेटिस्फाइड नहीं होती और वो पार्टी उस डिसीजन को लेके अपना राइट टू अपील एक्सरसाइज करती है। और ये अपील्स ऐसी कोर्ट सुनती है जो कि ट्रायल कोर्ट से सुपीरियर हो हायरार्की में। Original jurisdiction और appellate jurisdiction में एक डिफरेंस ये भी है कि original jurisdiction में फैक्चुअल कंट्रोवर्सीज और पॉइंट ऑफ law दोनों को देखा जाता है, लेकिन appellate jurisdiction में जनरली ऐसा होता है कि सिर्फ पॉइंट ऑफ law को एडजुडिकेट किया जाता है, यानी पॉइंट ऑफ law को ही डिसाइड किया जाता है। Pakistan में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स ये अपीलेट कोर्ट्स हैं, यानी इन कोर्ट्स के पास नॉर्मली appellate jurisdiction होती है। अब अगेन यहाँ पे एक छोटी सी एक्सेप्शन है हाई कोर्ट ऑफ सिंध, जिसे हम फर्दर pecuniary jurisdiction में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस जो होते हैं जनरली इनके पास भी दोनों ही टाइप की jurisdiction होती है। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट टाइप ऑफ jurisdiction है वो है subject matter jurisdiction. देखिए, हर कोर्ट के पास हर सब्जेक्ट की केस को सुनने की अथॉरिटी नहीं होती, हर कोर्ट के पास एक लिमिटेड सब्जेक्ट्स को सुनने की ही अथॉरिटी होती है। इसी कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं subject matter jurisdiction. Subject matter jurisdiction में हमारे पास फर्दर दो मेजर टाइप ऑफ jurisdiction है, जिसमें civil jurisdiction और criminal jurisdiction. बट ये सिर्फ दो ही नहीं है, इसमें डिफरेंट जुरिस्डिक्शंस हो सकती हैं। जैसे कि अगर कोई टेररिज्म का केस है तो वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट जो है वो सुनेगी। इसके अलावा जैसे अगर कोई बैंकिंग केस है तो उसे बैंकिंग कोर्ट सुनेगी, अगर कोई लेबर्स का डिस्प्यूट है तो उसे लेबर कोर्ट सुनेगी। ऐसे स्पेशल सब्जेक्ट्स के लिए कुछ स्पेशल कोर्ट्स भी बनाई जाती हैं और इसी कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं subject matter jurisdiction. अब फॉर एग्जाम्पल अगर कोई कोर्ट सिविल कोर्ट है, यानी उसके पास civil jurisdiction है, तो वो सिर्फ वही मैटर सुन सकती है जो सिविल इन नेचर हो, वो कोई भी क्रिमिनल केस नहीं सुन सकती। और सिमिलरली अगर किसी कोर्ट के पास criminal jurisdiction है तो वो क्रिमिनल मैटर्स में ही डील कर सकती है, वो कोई भी सिविल डिस्प्यूट नहीं सुन सकती। लेकिन इन प्रैक्टिस हमारे पास ऐसा होता है कि एक ही कोर्ट में दोनों ही टाइप की jurisdiction वेस्टेड होती हैं, यानी अगर एक जज है, सिविल जज भी होगा और वो जुडिशल मैजिस्ट्रेट भी होगा। अगर उसके पास कोई सिविल मैटर आएगा तो वो एज सिविल जज एक्ट कर रहा होगा, और वहीं पे अगर उसके पास कोई क्रिमिनल मैटर आता है तो वो as a judicial magistrate act कर रहा होगा। इसके बाद हमारे पास जो jurisdiction की नेक्स्ट टाइप है वो है territorial jurisdiction. इसका सिंपली ये मतलब होता है कि कौन सी कोर्ट कौन सी टेरिटरीज के मैटर सुन सकती है। हर कोर्ट के पास लिमिटेड टेरिटरी के लिए ही jurisdiction होती है। इसकी अगर मैं बेस्ट एग्जांपल की बात करूं तो हमारे पास हाई कोर्ट्स हैं। Pakistan में हमारे पास टोटल पांच हाई कोर्ट हैं, जिसमें Islamabad high court, Peshawar high court, Sindh high court, Balochistan high court and Lahore high court. यानी हर प्रोविंस के लिए एक हाई कोर्ट है और उस हाई कोर्ट की अथॉरिटी उस प्रोविंस तक ही लिमिटेड है। यानी सिंध हाई कोर्ट कोई लाहौर का डिस्प्यूट नहीं सुन सकती या सिमिलरली लाहौर हाई कोर्ट कोई सिंध का डिस्प्यूट नहीं सुन सकती। इससे हमें यह समझ आता है कि इन हाई कोर्ट्स की जो jurisdiction है वो भी लिमिटेड टू टेरिटरीज है। इसी तरह से सबऑर्डिनेट जुडिशरी में भी जजेस की एक टेरिटोरियल लिमिट होती है जिसके मैटर को ही वो देख सकते हैं और ये मैटर पर्टिकुलर कोर्ट्स या जजेस को नोटिफाई कर दिया जाता है और उनकी jurisdiction वहीं तक महदूद होती है। अब अगर आप ये चाहते हैं कि different type of jurisdiction, specially territorial jurisdiction को डिटरमिन कैसे किया जाता है, इस पे मैं अगर एक वीडियो बनाऊं तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइए। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट टाइप ऑफ jurisdiction है वो है pecuniary jurisdiction. जो वर्ड है पिक्यूनरी ये रिलेट करता है मॉनेटरी वैल्यू या मनी से।
अब जैसे हम इस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि original jurisdiction generally subordinate judiciary के पास होती है, लेकिन एक डिस्ट्रिक्ट में भी मल्टीपल कोर्ट्स और डिफरेंट हायरार्की ऑफ कोर्ट्स हो सकती है। सिविल जजेस हो सकते हैं, सीनियर सिविल जजेस हो सकते हैं और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस हो सकते हैं। सो, इन जजेस में से आपका केस किस जज के पास जाएगा ये डिटरमिन करती है pecuniary jurisdiction. Pecuniary jurisdiction का सिंपली ये मतलब होता है कि आपका जो केस है इसकी मॉनेटरी वैल्यू कितनी है और उस वैल्यूएशन के हिसाब से ही ये डिटरमिन किया जाएगा कि कौन सी कोर्ट आपका मैटर सुनेगी, कौन सी हायरार्की ऑफ कोर्ट आपका मैटर सुनेगी। फॉर एन एग्जांपल, आपका डिस्प्यूट एक प्रॉपर्टी को लेके है तो हमें सबसे पहले ये डिटरमिन करना होगा कि उस प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या है। इसी से हम डिटरमिन कर सकते हैं कि हमारा केस कौन सी कोर्ट के पास जाएगा। डिफरेंट रैंक्स ऑफ जजेस के पास डिफरेंट pecuniary jurisdiction होती है और ये थ्रेशोल्ड ऑफ वैल्यू जो है वो चेंज होता रहता है। लेकिन अगर मैं आपको एक जनरल एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं तो अगर आपकी डिस्प्यूट की वैल्यूएशन जो है वो 10 लाख या इससे नीचे है तो वो सिविल जज के पास जाएगा, और अगर 10 लाख से ऊपर की अगर आपके पास वैल्यूएशन है तो वो एक सीनियर सिविल जज के पास जाएगा। और generally in Pakistan senior civil जज के पास 10 लाख से लेके अनलिमिटेड pecuniary jurisdiction होती है। लेकिन यहाँ पर आती है हमारी एक अहम एक्सेप्शन जो कि मैं मल्टीपल टाइम मेंशन कर चुका हूँ, high court of Sindh. Basically Karachi में हाई कोर्ट ऑफ सिंध के पास original jurisdiction भी वेस्टेड है बेस्ड ऑन pecuniary jurisdiction. यानी एक सिविल डिस्प्यूट की जो वैल्यूएशन है वो एक थ्रेशोल्ड से ऊपर होगी तो वो directly high court of Sindh सुन सकती है कराची में। ये थ्रेशोल्ड चेंज होता रहता है, लेकिन करंटली जो थ्रेशोल्ड है वो है 65 मिलियन यानी 6.5 करोड़। अगर कोई भी सिविल डिस्प्यूट है जिसकी वैल्यूएशन 6.5 करोड़ से ऊपर है तो वो directly high court of Sindh Karachi में सुनेगी। But generally all over Pakistan ऐसा नहीं है, वो सीनियर सिविल जज ही सुनते हैं। इसके बाद हमारे पास जो टाइप ऑफ jurisdiction है वो है extra ordinary constitutional jurisdiction, जिसके तहत हम रिट्स फाइल करते हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशंस फाइल करते हैं। Article 199 of constitution of Pakistan high courts को extra ordinary jurisdiction देता है कि अगर कोई भी एडवोकेट रेमेडी अवेलेबल नहीं है on particular grounds, high court अपनी extra ordinary constitutional jurisdiction के तहत उन मैटर्स को एडजुडिकेट कर सकता है। इस jurisdiction के तहत सर्टन ग्राउंड्स का फुलफिल होना ज़रूरी है और इसमें स्टेज ऑफ एविडेंस नहीं होता, यानी इसमें कोई भी फैक्चुअल कंट्रोवर्सी को एंटरटेन नहीं किया जाता। इसके बाद हम आ जाते हैं अपनी वीडियो की लास्ट टाइप ऑफ jurisdiction जो कि है Suo moto jurisdiction. अक्सर आप न्यूज़ में सुनते होंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने Suo मोटो ले लिया। सो बेसिकली Suo मोटो का ये मतलब होता है कि कोर्ट खुद से ही किसी के खिलाफ प्रोसीडिंग्स को इनिशिएट करे, यानी जिसे उर्दू में एज खुद नोटिस लेना भी कहा जाता है। Article 184(3 के तहत सुप्रीम कोर्ट के पास ये jurisdiction है कि सुप्रीम कोर्ट किसी भी मैटर में जो कि पब्लिक इंपॉर्टेंस का हो उसमें Suo मोटो प्रोसीडिंग्स इनिशिएट कर सकती है। लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात नोट करने वाली ये है कि ये सब कोर्ट्स के पास Suo मोटो पावर अवेलेबल नहीं होती। Pakistan में सिर्फ दो ही हायरार्की ऑफ कोर्ट्स हैं जिनके पास ये jurisdiction अवेलेबल है, जिसमें पहले नंबर पे ये jurisdiction है मैजिस्ट्रेट्स के पास और दूसरे नंबर पर है ये सुप्रीम कोर्ट के पास।
और अगर इन पर्टिकुलर अगर हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट में भी चीफ जस्टिस के पास। इसके अलावा किसी भी कोर्ट के पास ये jurisdiction अवेलेबल नहीं है, यानी कोई भी कोर्ट किसी पार्टी के खिलाफ खुद से कोई भी प्रोसीडिंग इनिशिएट नहीं कर सकती जब तक कोई दूसरी पार्टी किसी पार्टी के खिलाफ प्रोसीडिंग इनिशिएट ना करे। सो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें। मजीद इसी तरह की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।